Hello, good morning students, आपका the speed study channel पर एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग एक्सरसाइज 2.4 का क्वेश्चन नंबर 8 पढ़ेंगे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, ध्यान से देखिए। Half of a herd of deer are grazing in the field and 3/4 of the remaining are playing nearby. The rest 9 are drinking water from the pond. Find the number of deer in the herd. Means हिरणों के एक झुंड का आधा भाग मैदान में चल रहा है और शेष का 3/4 पड़ोस में ही खेलकूद कर रहा है और शेष 9 बचे हिरण एक तालाब में पानी पी रहे हैं। झुंड में हिरणों की संख्या ज्ञात कीजिए। आपको झुंड में हिरणों की संख्या ज्ञात करनी है। और मैंने आपको पहले ही बताया था, कभी भी अगर जो भी पूछता है उसी को हमें लेट करना होता है ना। तो इसमें पूछ क्या रहा है, find the number of deer in the herd, कि कितने उस झुंड में या वहां पर कितने डियर हैं, यही हमें फाइंड आउट करना है कि वहां पर कितने डियर हैं। झुंड में डियरों की संख्या यानी हिरणों की संख्या। तो सबसे पहले हम यहाँ राइट करेंगे क्या, सॉल्यूशन। ठीक है, सॉल्यूशन राइट करने के बाद बहुत ही आसान है, थोड़ा सा ध्यान से देखिए। मैंने कहा था कि लास्ट में जो होगा वही लेट करेंगे, जो भी पूछ रहा होगा वही लेट करेंगे। तो लास्ट में पूछ रहा है find the number of deer in the herd, यानी झुंड में हिरणों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले लिखेंगे let the number of deer in the herd, in the herd मतलब माना ये कितना हो जाएगा, इक्वल यक्स हो जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा माना झुंड में हिरणों की संख्या, माना झुंड में हिरणों की संख्या बराबर कितना हो जाएगा, यक्स हो जाएगा, इक्वल यक्स हो जाएगा। अब इसके बाद आपको कह रहा है कि half of a herd of deer are grazing in the field. जितनी डियर टोटल है, कितने डियर है आपके पास, यक्स, यक्स डियर आपके पास टोटल है, और इसकी हाफ यानी आधी, आधी कहाँ जा रही है, चरने गई है, ग्रेजिंग कर रही है। ठीक है, तो सर अब देखते हैं कितनी ग्रेजिंग करें, क्या लिखेंगे, and the number of deer Number of deer grazing in the field, in the field मतलब और झुंड में चरने वाले हिरणों की, झुंड में चरने वाले हिरणों की संख्या और झुंड में चरने वाले हिरणों की संख्या, हिरणों की संख्या तो ये कितनी हो जाएगी? देखिए जितना टोटल हिरण है, कितने हिरण है, कितने डियर है आपके पास टोटल, यक्स डियर है, तो यक्स का हाफ कर दीजिए, मतलब यक्स बाई 2 कर दीजिए। तो ये यक्स बाई 2 डियर कहाँ जा रही है, ये ग्रेजिंग कर रहे हैं, कहाँ पर, फील्ड में, खेतों में चल रहे हैं। ठीक है, अब इसके बाद आपको कहना है कि at 3/4 of the remaining are playing near by ना। अब जितने डियर है ना उसके 3/4 क्या है कि अब जो है क्या कर रहे हैं, वो प्लेइंग कर रहे हैं, खेल रहे हैं। क्या लिखेंगे, then the number of deer playing near by, playing near by मतलब खेल रहे हिरणों की संख्या, संख्या बराबर। अब देखिए टोटल आपके पास कितने हिरण थे, यक्स हिरण थे। टोटल कितने हिरण थे, यक्स हिरण थे। यक्स का हाफ यानी यक्स हिरण थे, तो आपकी आधी हिरण कहाँ चली गई, आधे डियर कहाँ चले गए, ग्रेजिंग करने चले गए। आपके पास टोटल नंबर ऑफ डियर थी यक्स, और यक्स का हाफ डियर यानी यक्स बाई 2 डियर कहाँ चली गई, ग्रेजिंग करने चली गई। मतलब यक्स बाई 2 कर दो, यक्स माइनस एक्स बाई 2 कर दो, और इसी का हमको क्या कर देना 3/4। अगर हम इसका 3/4 कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा आपको कि कितनी डियर प्ले कर रहे हैं, तो क्या हो जाएगा 3/4 हो जाएगा। तो ये हो जाएगा 3/4 इंटू, अब देखिए यहाँ पे जान लीजिए क्या है, अपान 1 है, या वैसे ही जान लीजिए अपान 1 है। आप यहाँ पे एलसीएम ले लीजिए, ठीक है, 2 एलसीएम ले लिया, इसके नीचे अपान 1 है, 1 का टेबल पढ़ो, 2 से ज्यादा नहीं, तो 1 2 जा 2 यानी 2x minus x, ये हो जाएगा 3/4 इंटू 2x में से x minus करिए तो x by 2 यानी 3 1 जा 3x अपान 4 2 जा 8, ये हो गया। अब कह रहा है the rest 9 are drinking water from the pond. अब जो बची हुई डियर है 9 हिरण, वो क्या कर रही हैं, पानी पी रही हैं। क्या कर रही हैं, पानी पी रही हैं। तो अब चलते हैं, हम क्या लिखते हैं, according to question. अब देखिए आपके पास टोटल कितने हिरण है, कितने डियर है, यक्स डियर है। यक्स डियर थे आपके पास, उसमें से यक्स बाई 2 डियर आपके कहाँ चले गए, चरने चले गए। अगर हम यक्स डियर हमारे पास थे और उसमें से कितने लोग चर रहे हैं, यानी कितने हिरण चर रहे हैं और कितने हिरण ऐसे हैं जो खेल रहे हैं, अगर माइनस कर दें तो हमारी कितनी हिरण बचेगी, टोटल 9 डियर बच जाएंगे। कितने डियर बचेंगे, 9 डियर बचेंगे, है ना। तो अब क्या करें, x by 2 में प्लस कितना कर दें, 3x by 8 कर दें, तो ये हो जाएगा आपका x minus minus, अब यहाँ पे क्या ले लें, एलसीएम 8, तो x x, अब 2 का टेबल पढ़ो, 8 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, 2 4 जा 8 यानी 4x plus 3x equal 9 हो गया, यानी x minus 4 और 3 7x अपान 8 इक्वल 9 हो गया। तो हम आगे चलते हैं, इतना होने के बाद इसके बाद देखते हैं, अगर हम देखें इसको तो अब देखिए 8 एलसीएम ले लें, 8 एलसीएम ले लें, यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब 1 है, तो 8 का टेबल पढ़िए, मतलब 1 का टेबल पढ़िए, 8 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो 1 8 जा 8, तो x x minus minus 7x equal 9, तो 8x में से 7x minus करिए यानी x अपान 8 इक्वल 9 हो गया। अब हमें पता है अच्छे से कि कोई भी नंबर होता है अगर वो अपान में होता है या बटे में होता है या इस साइड इक्वल के इस साइड नीचे होगा तो उधर जाएगा तो ऊपर चला जाएगा। अब हम देख रहे हैं कि x अपान 8 है यानी 8 नीचे है तो वहां क्या कहाँ पे जाएगा, ऊपर चला जाएगा, यानी x equal यानी इसका इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा 9 इंटू 8, तो x equal कितना आ गया, 8 9 जा 72। तो आपको फाइंड आउट क्या करना है, find the number of deer in the herd.
तो अब आपका निकल गया। अब क्या लिखेंगे यहाँ पर, here the number of deer in the herd equal 72। ये हो गया आपका आंसर, ये हो गया आपका आंसर। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पर। क्वेश्चन नंबर 9 भी बहुत इजी है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन 9 पे चलते हैं। अब हमारा क्वेश्चन 9 है। सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। A grandfather is 10 times older than his granddaughter. He is also 54 years older than her. Find her present age. Sorry, find their present age. दादाजी की आयु अपनी पौत्री की आयु की 10 गुनी है। यदि उनकी आयु पौत्री की आयु से 54 वर्ष अधिक है तो उन दोनों की आयु ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले मैंने कहा था ऐसे क्वेश्चन होंगे, सबसे पहले हमको क्या राइट करना है, सॉल्यूशन। क्वेश्चन आए या ना आए, सॉल्यूशन राइट करने के बाद सोचेंगे करना क्या है। देखिए आपको दो लोगों की आयु की बात कर रहा है, दो लोगों की एज की बात कर रहा है, एक तो ग्रैंडफादर की एज की बात कर रहा है, एक ग्रैंड डॉटर की एज की बात कर रहा है, मतलब दादाजी की और दादाजी की पौत्री की आयु की बात कर रहा है, है ना। तो ये बताइए दादाजी बड़े होंगे या दादाजी की पौत्री बड़ी होंगी? तो ऑब्वियसली दादाजी बड़े होंगे। और मैंने आपको पहले भी बोला था यानी कि जिसकी एज कम होगी वही मानते हैं। तो ये बताइए ग्रैंड डॉटर छोटी होगी ग्रैंड फादर छोटे होंगे? तो ग्रैंड डॉटर छोटी होगी। तो सबसे पहले जो एज मानी जाएगी, लेट की जाएगी, वो किसकी लेट की जाएगी? ग्रैंड डॉटर की। यहाँ क्या लिखेंगे? Let granddaughter's present age माना पौत्री की वर्तमान आयु तो बराबर कितनी हो जाएगी? यक्स ईयर्स, है ना। अब किसकी लेट करेंगे? अब ग्रैंडफादर की लेट करेंगे। क्या लिखेंगे? Then grandfather is grandfather's present age, मतलब तब दादाजी की वर्तमान आयु, तब दादाजी की वर्तमान आयु। अब देखिए इसमें क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि a granddaughter is 10 times older than his a grandfather is 10 times older than his granddaughter। यानी अगर ग्रैंड डॉटर इनकी यक्स इयर्स की है तो जो ग्रैंडफादर है वो उनसे 10 टाइम्स है, मतलब 10 इयर्स हो जाएगा। मैंने आपको पहले क्या था, मान लीजिए कि आपके दादाजी आपसे 10 इयर्स क्या है, 10 टाइम्स क्या है, ओल्डर है। मान लीजिए आपकी एज है 10 इयर्स, तो आपके दादाजी की एज कितनी हो जाएगी, 10 इंटू 10 कर दीजिए। तो वैसे ही है कि जो पौत्री है यानी ग्रैंड डॉटर है उसकी एज यक्स इयर्स है और ग्रैंड फादर जो है वो पौत्री से 10 टाइम्स है, पौत्री का 10 टाइम्स है, मतलब यक्स इंटू 10 मीन्स कितना हो जाएगा, एज इनकी कितनी हो जाएगी, 10 यर्स हो जाएगा। आया। अब चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अब लिखेंगे क्या, according to question, according to question, according to question. अब कह रहा है a grandfather is 10 times older than his granddaughter, he is also 54 years older than her. मैंने कहा था कि कभी अगर ऐसा क्वेश्चन आए, कभी भी कहीं पर भी ऐसा दिया गया हो, टाइम्स हो, ओल्डर हो, ग्रेटर हो, मोर हो, तो हमेशा इन दोनों को क्या कर देंगे एक दूसरे के इक्वल। तो x equal 10x कर दीजिए। अब इसके बाद देखते हैं कि ये बताइए, इसमें क्वेश्चन कह रहा है आपको कि जो ग्रैंड डॉटर है ना, he is also 54 years older than her. तो ये बताइए कि अब देखिए 10 टाइम्स इनका कर ही दिए हैं, अब ऑलरेडी दादाजी 54 इयर्स बड़े हैं, है ना। कह रहा है कि he is मतलब grandfather, grandfather is 54 years older than her. Her का मतलब किसकी, पौत्री यानी ग्रैंड डॉटर की। तो अब ये 54 इयर्स बड़े हैं, इसलिए किसमें होगा, 54 इयर्स इसमें होगा। कलयुग चल रहा है, उल्टा होता है हमेशा। अगर ये बड़े हैं तो इनमें कर दीजिए, ये बड़े हैं तो इनमें कर दीजिए, दोनों में से कोई एक बड़ा है तो उसके अपोजिट में कर दीजिए। ये हो गया।
तो x x, अब ये 10x के सामने कौन सा साइन है, प्लस का साइन है, तो इधर लाएंगे तो माइनस 10x equal equal, ये प्लस 54 उधर जाएगा तो माइनस 54। अब यहाँ पे 1x है, 10 में से 1 माइनस करिए 9x, यानी माइनस 9x equal minus 54। अब इधर मल्टीप्लाई में ये उधर जाएगा तो डिवाइड में, यानी x equal आ गया माइनस 54 अपान माइनस 9, माइनस से माइनस कैंसिल, 9 1 जा 9। अब 9 का टेबल पढ़ना है हमें, 54 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो 9 6 जा 54, मतलब ये हो जाएगा x equal 6। तो अब हमें फाइंड आउट क्या करना है कि फाइंड their present age, तो उनकी प्रेजेंट एज निकालनी है। तो क्या हो जाएगा यहीं पर, here granddaughter's present age x years, x years मतलब कितना, 6 years, and grandfather's present age तो 10 into 6, 10 6 60 years। तो ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पर। क्वेश्चन 10 है, Aman's age is 3 times his son's age. 10 years ago he was 5 times his son's age. Find their present age. Aman की आयु उसके पुत्र की आयु की 3 गुनी है। 10 वर्ष पहले उसकी आयु पुत्र की आयु की 5 गुनी थी। दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। सबसे पहले हम क्या राइट करेंगे, सॉल्यूशन राइट करेंगे। अब देखिए बात किसकी कर रहा है, अमन की बात कर रहा है और अमन के पुत्र की बात कर रहा है। अब बताइए अमन बड़े होंगे या अमन का पुत्र बड़ा होगा? अमन बड़े होंगे। तो हमने आपको बताया था कि लेट करेंगे, जब कभी भी एज लेट करते हैं तो जो छोटा होगा, तो छोटा कौन है, अमन का पुत्र छोटा है, अमन सन छोटा है ना, तो अमन के सन की एज लेट करेंगे। क्या लिखेंगे पहले हम, लेट अमन सन एज, यानी माना अमन के पुत्र की आयु, आयु बराबर कितना हो जाएगा, यक्स इयर्स। अब देखिए अब किसकी लेट करेंगे, तो अब अमन की लेट करेंगे। Then Aman says, तब अमन की आयु, अमन की आयु कितनी हो जाएगी, तो कह रहा है कि जितनी अमन की एज है, सॉरी जितनी अमन की पुत्र की एज है, अमन की आयु उनका 3 टाइम्स है। मतलब अमन की पुत्र की आयु कितनी है, यक्स इयर्स। अमन सन एज कितनी है, यक्स इयर्स। तो अमन के सन की एज में अगर मल्टीप्लाई किससे कर दो, 3 से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये पता चल जाएगा कि अमन की एज कितनी है, मतलब ये कितनी हो जाएगी, 3 इयर्स। अब कह रहे हैं 10 इयर्स एगो ना, तब क्या लिखेंगे, 10 years ago Aman age, Aman son's age, ठीक है, अमन सन एज। 10 वर्ष पहले अमन के पुत्र की आयु, अमन के पुत्र की आयु बराबर कितना हो जाएगा, तो 10 वर्ष पहले, पहले का मतलब पीछे, मैंने कहा था अगर बाद आए, आफ्टर आए, पश्चात आए तो प्लस करेंगे, एगो मतलब पहले की बात करेगा तो माइनस करेंगे, पूर्व की बात करेगा तो माइनस करेंगे, ठीक है। तो एगो बोल रहा है, एगो मतलब होता है पहले, पहले मतलब पीछे की बात कर रहा है इसलिए माइनस होगा, तो यक्स माइनस 10 इयर्स। अब क्या लिखेंगे, 10 इयर्स एगो अमन्स एज, 10 वर्ष पहले अमन की आयु बराबर कितना हो जाएगा, तो 10 वर्ष पहले यानी 3 इयर्स अभी है इस टाइम प्रेजेंट में, तो 3 इयर्स माइनस कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा, इतने इयर्स हो गया। अब राइट करेंगे हम लोग अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तब क्या राइट करेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखिए, अब कह रहे हैं 10 years ago he was 5 times his son's age। अब देखिए टाइम्स आ गया, मैंने कहा था कभी भी अगर टाइम आ जाए, कभी भी अगर टाइम की बात कर दे तो क्या करेंगे, जो भी दिया होगा उसको उसके इक्वल कर लेंगे, यानी x minus 10 equal 3x minus 10। अब कहना है कि जो अमन है ना, अमन की एज अगर 10 वर्ष पहले की बात करें, 10 इयर्स एगो की बात करें, तो वो अपने पुत्र से क्या होगा, 5 टाइम्स ओल्डर होगा, बड़ा होगा। तो अब देखिए अमन बड़ा है ना, किसमें करेंगे, अमन के पुत्र में करेंगे, यानी कि इसका 5 टाइम हो जाएगा, इसका 5 टाइम होगा। अब ये 5 इससे भी मल्टीप्लाई होगा, ये इनके घर भी जाएंगे और ये इनके घर, यानी ये हो जाएगा 5x minus, ये हो जाएगा आपका 5x minus 5 10 जा 50 इक्वल इक्वल 3x minus 10। अब क्या करिए कि जो वेरिएबल वाला टर्म है उसको एक साइड कर लीजिए। वेरिएबल मतलब होता है अल्फाबेट, जिसमें ए से लेके जेड तक कोई भी अगर दिख रहा है किसी में तो उसको एक साइड कर लीजिए, इक्वल के इस साइड, बाकी नंबर उस साइड कर दीजिए। तो ये 5x है, 5x, इसके सामने कोई साइन नहीं, मतलब प्लस का साइन हिडन है, तो ये प्लस 3x इधर आएगा तो माइनस 3x हो जाएगा, इक्वल इक्वल माइनस 10 है माइनस 10, ये माइनस 50 उधर जाएगा तो प्लस 50 हो जाएगा। तो 5x में से 3x minus करिए तो 2x, यानी 5 में से 3 गए 2x हो गया, इक्वल इक्वल। अब 50 ये माइनस में है, ये प्लस में, प्लस माइनस माइनस होता है, साइन हमेशा जिसके सामने ज्यादा नंबर होगा उसका लिखा जाएगा। तो अब ये बताइए 50 ज्यादा होता है या 10? तो शायद 50 होता है, शायद नहीं 50 ही होता है, ठीक है। तो 50 होगा, तो इसके सामने प्लस का साइन है, प्लस लिखे या ना लिखे। अब आपके पास 50 रुपए थे, आपने 10 रुपए का सामान खरीदा, शॉपकीपर आपको कितना रिटर्न करेगा, 40 रुपए। तो यहाँ क्या हो जाएगा, 40 हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा आपका x equal 40, और ये 2 मल्टीप्लाई में उधर जाएगा तो अपान में 2 हो जाएगा, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 0, यानी हो जाएगा आपका x equal 20 ना। और निकालना क्या है, दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए, दोनों की वर्तमान आयु निकालनी है, है ना। वर्तमान आयु का मतलब है कि आपको क्या फाइंड आउट करना है, वही पहले वाला फाइंड आउट करना, मतलब यही चीज आपको फाइंड करना है। तब क्या लिखेंगे, here Aman son's age equal 20 years, ठीक है, इक्वल 3 इंटू 20, x की वैल्यू रखा 3 2 जा 6 यानी 60 ईयर्स। ये हो गया आपका आंसर। अब हम लोग आज इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर चुके हैं, इस एक्सरसाइज को। नेक्स्ट डे हम लोग एक्सरसाइज पढ़ेंगे 2.5, लेकिन हम चाहते हैं कि आप लोग क्वेश्चन 8, 9, 10 का कम से कम दो दो क्वेश्चन अपने मन से आप बनाइए और उसको सॉल्व कीजिए। Thank you, have a nice day.